कौन सी वो 5 चीजें या गलतियां हैं जिनको करने से आप अपने ही घर में रखे हुए भगवान के कोप का भाजन होना पड़ता है, यानी आप उनके क्रोध का शिकार हो जाते हैं। वो 5 चीजें आपको मैं बताता हूं। सबसे पहली चीज हो जाती है जब आप अपने घर के मंदिर में मृत पूर्वजों की या किसी गुरु की या किसी पितृ की फोटो साथ रख देते हैं तो आपको अपनी पूजा पाठ का और अपनी भक्ति का फल नहीं मिलता। नंबर 2 चीज, घर के मंदिर में आप यदि सूखे फूल इकट्ठा करते हैं तो भी आपको घर में तकलीफें आ जाती हैं। नंबर 3 चीज, यदि आप अपने घर के मंदिर में किसी भी मंदिर या धर्म स्थान का चढ़ा हुआ प्रसाद दोबारा से अर्पित करते हैं तो भी आपको इसका अच्छा फल नहीं मिलता। चौथे नंबर की गलती है, यदि आपके घर के अंदर मूर्तियां लगा करके रोजाना पूजा पाठ होती है, आप जोत अगरबत्ती रोजाना करते हैं, लेकिन आपके घर में नॉनवेज, अंडे और शराब का सेवन किया जाता है तो भी आपको भगवान का अच्छा फल नहीं मिलता और आपको इनके कोप का भाजन होना पड़ता है। पांचवी नंबर की गलती है, जब आप प्लास्टिक की, क्रिस्टल की, कांच की या चीनी मिट्टी की बने हुए देवी देवताओं की मूर्ति घर में रखते हैं तो आपको घर में भगवान की पूजा का फल नहीं मिलता, बल्कि आप इनके कोप का भाजन बनते हैं। और आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि आप अपने घर में कभी भी इस प्रकार से देवी देवताओं की मूर्ति या फोटो बिल्कुल भी ना रखें, हमेशा इस परिस्थिति के अंदर रखें। ऐसे रखेंगे तो आपको इनका अच्छा फल मिलता है। यदि आप इसे इस प्रकार से रखते हैं तो टकराव की परिस्थितियां पैदा होती हैं और आपको उनके क्रोध का शिकार होना पड़ सकता है। आशा करता हूं आप इस बात का ध्यान रखेंगे और ईश्वर आपकी पूजा, आपकी भक्ति पर हमेशा प्रसन्न रहें और आपको हमेशा सुख प्रदान करें। जय माता।